हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz में। दोस्तों, स्कॉटलैंड और आयरलैंड का जो सेवन्थ मैच खेला जाएगा वर्ल्ड कप का, अगर इसमें आप एक विनिंग टीम बनाना चाहते हैं तो उसके लिए जो मोस्ट लॉजिकल इन्फॉर्मेशन होगा वो आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो आपको पूरा वीडियो ध्यान से देखना है अगर आपको एक फैंटेसी विनिंग टीम बनाना सीखना है तो। बस आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आफ्टर टॉस के बाद जो भी अपडेट आता है और इस वीडियो के बाद कोई भी न्यूज़ आता है, आफ्टर टॉस के बाद बहुत सारी अपडेट्स आती है जो कि आपको फैंटेसी टीम बनाने में बेहद मदद करती है। वो हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करते हैं क्योंकि बार बार वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो उसके लिए बिल्कुल फ्री है, आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक दे दिया गया है, तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए। दोस्तों, ये मैच खेला जाएगा होबार्ट के ग्राउंड पर। अगर मैं होबार्ट के ग्राउंड की बात करूँ तो इन शॉर्ट ये विकेट बल्लेबाजों के लिए अच्छा होता है और स्पिन और पेसर्स में से पेसर्स को ज़्यादा सपोर्ट करता है। जो अगर आप देखेंगे हिस्टोरिकली यहाँ पे जो इंटरनेशनली मुकाबले खेले गए एक सौ बयासी का एवरेज स्कोर है और डोमेस्टिकली 169 का एवरेज स्कोर है। इसके अलावा जो लास्ट दो मुकाबले खेले गए इस ग्राउंड पे इस टूर्नामेंट के, दोनों मुकाबले सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है, एक सौ सड़सठ का एवरेज स्कोर। और स्पिनर और पेसर्स में से यहाँ पे पेसर्स ने ज़्यादा विकेट निकाले हैं, इक्कीस विकेट, ठीक है, नौ विकेट स्पिनर्स ने निकाले। स्पिनर्स का एक वो रहता है, मतलब क्राइटेरिया, क्राइटेरिया का मतलब सिचुएशन रहता है कि जैसे कि लास्ट दो मैच में क्या हुआ कि यहाँ पे फर्स्ट बल्लेबाजी करने वाली टीम ने अच्छा स्कोर बनाया, सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम चेज नहीं कर पाई, तो हो सकता है प्रेशर में भी स्पिनर्स को विकेट मिल जाते हैं, वो एक सिचुएशन रहता है। अदरवाइज यहाँ पे पेसर्स को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। और एक चीज़ ध्यान रखना कि स्पिनर्स का आपको बता ही दिया सारी चीज़ें, ठीक है। अब देखो यहाँ पे भी कुछ मुकाबले खेले गए दो हज़ार बीस इक्कीस में, तो उसका सेम जो मैंने आपको ऊपर बताया वो ही है। अगर आप लोग स्टैटिकल व्यू देखेंगे तो वही कंक्लूजन निकलेगा, आप देखना चाहें तो देख सकते हो। यहाँ पे भी पेसर्स और स्पिनर्स को में पेसर्स को ज़्यादा सपोर्ट मिला है। हेड टू हेड में दस मुकाबले खेले गए, तीन मुकाबले स्कॉटलैंड ने, आयरलैंड ने सात जीते हैं। रैंकिंग कुछ ज़्यादा है नहीं। इसके अलावा दोनों टीम के बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख लो, स्कॉटलैंड अपना लास्ट मैच जीत कर आ रही है, वहीं आयरलैंड अपना लास्ट मैच हार कर आ रही है। दोनों टीम में राइट हैंडर्स की संख्या ज़्यादा है। यहाँ पे ऐसे तो बल्ले गेंदबाजी करना चाहिए जॉर्ज डॉकरेल को, बट शायद ना करे क्योंकि ये गेंद इनको इनकी टीम गेंदबाजी नहीं देती है। बाकी यहाँ पे जो है left arm orthodox Mark Watt है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। अब देखो अगर मैं बात करूँ यहाँ से स्कॉटलैंड की playing eleven with recent score, तो इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं George Munsey, Barrington, Chris Greaves, Mark Watt, Josh Davey, Safyaan Sharif और ब्रैड will. Last match में क्रिस ग्रीव्स ने बॉलिंग नहीं डाली, लेकिन माइकल लीस्क ने दो विकेट लिए। इसके अलावा मैथ्यू क्रॉस और यहाँ पे मैकलॉयड अच्छा एक्सपीरियंस रखते हैं, बट इन लोगों का फॉर्म अच्छा नहीं है। बाकी जो इनकी टीम से अपने लास्ट मैच के स्कोर्स देख लिए कौन क्या करके आ रहा है, इसके अलावा इनकी टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है और कितने ओवर की बॉलिंग करता है, अगर वो देखें तो देखो Mark Watt, Brad Will, Safyaan Sharif, Josh Davey, ये लोग पावर प्ले में आते हैं और डेथ में जॉश डेवी, सफियान शरीफ और ब्रैड will रहते हैं। मोस्टली सफियान शरीफ और जॉश डेवी दिखेंगे, बट ब्रैड will भी कभी कभी आ सकता है अगर इनमें से किसी का दिन खराब रहा तो। ये लोग पांच गेंदबाज यूज करते हैं, जिसमें से ये चार गेंदबाज के अच्छे खासे चांसेस पूरे चार चार ओवर डालेंगे। माइकल लीस्क हो सकता है क्रिस ग्रीव्स या बैरिंगटन गेंदबाजी करे तो उनसे शेयर कर सकता है, और इस मैच में क्रिस ग्रीव्स को बॉलिंग मिल सकती है क्योंकि सामने वाली टीम में राइट हैंडर्स ज़्यादा है, तो मुझे नहीं लगता है माइकल लीस्क को गेंदबाजी मिलेगी क्योंकि लास्ट मैच में वेस्ट इंडीज़ की टीम वैसे भी स्पिन के सामने स्ट्रगल करती है और सामने लेफ्ट हैंडर्स भी थे, तो माइकल लीस्क को गेंदबाजी मिल गई थी। बट अभी के लिए मुझे नहीं लगता है कि इनको गेंदबाजी शायद कम मिले, मिलेगी गेंदबाजी लेकिन शायद कट सकते हैं ओवर।
अगर इन्होंने मतलब क्रिस ग्रीव्स को या बेरिंगटन को ओवर दिया तो। अब इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, जिसका स्टैट्स अच्छा है उसको मैंने येलो कलर से मेंशन कर दिया। अब मैथ्यू क्रॉस तेईस का एवरेज रखते हैं, बाकी यहाँ से बेरिंगटन मन से अच्छा स्टैट्स रखते हैं। उसके अलावा सफियान शरीफ और क्रिस ग्रीव्स अच्छा स्टैट्स रखते हैं यहाँ से, माइकल लिस्क डिसेंट स्टैट्स रखते हैं, मार्क और जॉश डेवी, हमजा ताहिर अच्छा स्टैट्स रखते हैं, ब्रैड will भी एक इंपॉर्टेंट गेंदबाज रहेंगे, स्टैट्स थोड़ा डिसेंट है लेकिन अच्छे गेंदबाज हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें कुछ भी चेंज होता है, कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो मैं वैसे भी टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर देता हूँ, तो आप टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, बिल्कुल फ्री है। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक दे दिया गया, तो जाइए और जुड़ जाइए। दोस्तों माई फेबिलन पे अगर आप खेलना चाहते हो तो खेल सकते हो। यहाँ पे डेली हमारे यूजर्स अच्छा खासा विन कर रहे हैं। यहाँ पे अच्छे खासे जो एक यूजर फ्रेंडली ऐप में होना चाहिए वो सारे यहाँ पे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। इंस्टेंट विड्रॉल है, डेली फ्री गिव अवे है, लोवेस्ट एंट्री फीस है। तो आप लोग यहाँ पे साइन अप करना चाहते हो तो कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। उसके अलावा दोस्तों आयरलैंड प्लेइंग इलेवन की बात करें तो इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है Paul Stirling, Curtis Campher, Mark Adair, Joshua Little. But इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो डिलानी अच्छा कर सकते हैं। इसके अलावा डॉकरेल इस मैच में मैचअप बनता है, बॉलिंग करना चाहे तो कर सकते हैं। आ, उसके बाद हैरी टेक्टर और एंड्र बालबिर्नी, इनके जो एक एक्सपीरियंस खिलाड़ी है बट इन लोगों का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, ठीक है। तो कुछ प्लेयर्स ऐसे भी है जो इंपॉर्टेंट नहीं है बट उनका रोल अच्छा हो सकता है, उनके बारे में बता दिया। अब इनके टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है और कितने ओवर की बॉलिंग करता है, देखो Mark Adair, Joshua Little power play में आ सकते हैं, बैरी मैकर्थी भी दिख सकते हैं। और डेथ में जॉशुआ लिटिल, मार्क अदेर दिख सकते हैं, बट लास्ट मैच में बैरी मैकर्थी दो ओवर लेके आए थे और ये दोनों एक एक ओवर लेके आए थे। बट जनरली होता क्या है, ये दोनों अच्छा खासा ओवर आपको डेथ में दिख सकते हैं, ये शायद ओवर भी ना करे कभी कभार डेथ में, लेकिन लास्ट मैच में मिल गया तो इनका कंफर्म नहीं रहता, बट बैरी मैकर्थी भी डेथ में ओवर कर सकते हैं। इसके अलावा इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर डालने के चांसेस रखते हैं Joshua Little, Mark Adair, but जो मकैर्थी है ये भी अच्छी गेंदबाजी करते हैं तो ये पूरे चार ओवर डालेंगे, अदरवाइज थोड़ा भी महंगे साबित हो इनके ओवर कट सकते हैं। और यहाँ पे डिलानी को इस मैच में ओवर मिल सकते हैं क्योंकि सिमी सिंह ऑफ स्पिनर है और सामने ज़्यादातर जो है left hander sorry right handers हैं, तो इनके ओवर कट के डिलानी को ज़्यादा मिल सकते हैं। और कैंपर क्योंकि पेसर्स को अच्छा हेल्प मिलता है तो हो सकता है चौथे पेसर के रूप में ये अच्छी खासी गेंदबाजी करे, ठीक है। इसके अलावा इनकी टीम के प्लेयर वाइज स्टैट्स देखो, स्टैट्स में टकर एवरेज स्टैट्स रखते हैं, उन्नीस का एवरेज है। बाकी यहाँ से हैरी टेक्टर और बालबिर्नी अच्छा स्टैट्स नहीं रखते हैं, मतलब फिर भी डिसेंट है, तेईस चौबीस का एवरेज है, बट फॉर्म अच्छा नहीं है। स्टर्लिंग का ट्वेंटी नाइन का एवरेज है। इसके अलावा कर्टिस कैंपर इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, डिलानी का भी डिसेंट स्टैट्स है, सिमी सिंह का भी डिसेंट स्टैट्स है, उतना खराब भी नहीं तो उतना अच्छा नहीं है। मार्क अदर, जोशुआ लिटिल का स्टैट्स अच्छा है बॉलिंग से, बाकी किसी का उतना अच्छा स्टैट्स है नहीं, ठीक है। इनका डिसेंट स्टैट्स है मकैर्थी का। इसके अलावा हेड टू हेड की बात करें तो देखो मैथ्यू क्रॉस, बैरिंगटन और यहाँ से मकलॉइड, इन लोगों का स्टैट्स अच्छा है स्कॉटलैंड की तरफ से। जब भी ये दोनों टीमें आपस में खेलती हैं तो क्रॉस, बैरिंगटन और मकलॉइड का स्टैट्स अच्छा है। मनसे का भी डिसेंट स्टैट्स है, चौबीस का एवरेज है। उसके बाद बॉलिंग यहाँ से आयरलैंड की टीम से पॉल स्टर्लिंग पचास का एवरेज है, बालबिर्नी डिलानी थर्टी नाइन का एवरेज है, बालबिर्नी का तैंतीस का एवरेज है। बाकी यहाँ पे अगर देखेंगे हैरी टेक्टर एक ही मैच खेले, इक्कीस का एवरेज है। इसके अलावा बॉलिंग से सफियान शरीफ आठ मैच में ग्यारह, मार्कोट छः मैच में साठ, लीस्क सात मैच में चार, उसके अलावा डॉकरेल नौ मैच में बारह विकेट है इस टीम के अगेंस्ट। मैंने आपको कहा भी यहाँ पे गेंदबाजी करने के चांसेस बन सकते हैं इनके, बट इनकी टीम इनको गेंदबाजी दी नहीं रही, बाकी सबका डिसेंट स्टैट्स है।
अब थोड़ा सा प्लेयर का स्ट्रगल देख लेते हैं, कौन किसके सामने स्ट्रगल करता है। तो डॉकरेल लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने स्ट्रगल करते हैं। देखो आप डॉकरेल ने, सॉरी मनसे मनसे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने स्ट्रगल करते हैं। डॉकरेल ने इनको तीन बार आउट किया हुआ है, बाकी सब एक एक बार आउट हुए हैं, ज़्यादा कुछ है नहीं। अगर आप देखना चाहते हो एक एक बार आउट जो किए होते हैं उनसे कुछ खास कंक्लूजन निकलता नहीं है, फिर भी आप देखना चाहते हो तो देख सकते हो। जैसे मैथ्यू क्रॉस को बैरी मैकर्थी ने दस गेंदों में एक बार आउट किया, सोलह रन दिए। इस प्रकार से यहाँ पे भी आप देखेंगे Ireland batsman versus Scotland bowlers, तो कुछ खास है नहीं, एक एक बार आउट हुए हैं, ज़्यादा कुछ है नहीं। पॉल स्टर्लिंग को लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और मार्क वॉट, मतलब लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और ऑफ स्पिनर दोनों स्ट्रगल कर, दोनों के सामने स्ट्रगल करते हैं, ये चीज़ देख सकते हो थोड़ा सा। अब इसके अलावा हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ, टीम प्रीव्यू की तरफ। विकेट कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करेंगे दोस्तों। यहाँ पे दो ऑप्शन है, एल टकर और मैथ्यू क्रॉस। देखो अगर हम स्टैट्स वाइज बात करें तो मैथ्यू क्रॉस ज़्यादा अच्छे हैं, इनका हेड टू हेड में रिकॉर्ड भी थर्टी प्लस का है, ठीक है। बट टकर का रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, ठीक है, हालांकि उतना अच्छा स्टैट्स नहीं है, बट ये पहले लोअर डाउन ऑर्डर बैटिंग करते थे, अभी जो है ये वन डाउन बैटिंग करते हैं और रिसेंटली इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया और रिसेंट फॉर्म टकर का ज़्यादा बेहतर है in compare to Matthew Cross. Matthew Cross का लास्ट छः पारियों में से पाँच पारियों में सिंगल डिजिट में आउट हुए हैं। थोड़ा सा रिस्क है टकर को लेने में भी, बट जो लोग रिस्क टेकर है, जो हाई रिस्क टेकर है, मज़ा आता है जिनको रिस्क लेने में, क्रॉस को लेके जा सकते हो क्योंकि स्टैट्स इनके बेटर है, but form recent form Tucker का बेटर है। तो मैं रिसेंट फॉर्म की बेस पे टीम बनाता हूँ ज़्यादातर, तो टकर को लिया हुआ है मैंने। उसके बाद मनसे, हालांकि इनका फॉर्म काफ़ी बेहतर है, बट दिक्कत इनके साथ ये है कि जो मनसे हैं इनका जो स्पिन के सामने, लेफ्ट आर्म स्पिन के सामने डब्बा गोल रहता है। अगर डॉकरेल का यूज़ हुआ तो ये थोड़ा स्लो खेल सकते हैं या फिर आउट भी हो सकते हैं, या फिर उनका उनके सामने ना हिटिंग करके अदर बॉलर को टारगेट कर सकते हैं, ये चीज़ हो सकता है। बट पता नहीं डॉकरेल का यूज़ करे ना करे। हैरी टेक्टर एक कंसिस्टेंट बल्लेबाज हैं जो कि most of the time scoring करते हैं, बट अभी के लिए इनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी ख़राब है। टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है, बट फॉर्म दिक्कत दे रहा है, इसलिए मैंने नहीं लिया हुआ है। अभी द हंड्रेड में भी एक आध मैच खेले थे, उससे पहले सी सॉरी उसके बाद सी पी एल भी, भी खेले थे, सी पी एल में भी एक इनिंग में अच्छी पारी आई थी, बाकी सब खराब रहा था। तो कुल मिला के अभी के लिए मैंने नहीं लिया है फॉर्म के अकॉर्डिंग, बट ये एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं क्योंकि इनमें काबिलियत है स्कोर करने की। पॉल स्टर्लिंग ये भी थोड़ा हिट और मिस टाइप के प्लेयर है, लेकिन एक्सपीरियंस वाइज देखा जाए तो बेहतरीन खिलाड़ी है, अलग अलग दुनिया भर की लीग्स खेल चुके हैं, एक्सपीरियंस की कोई कमी नहीं है। बट दिक्कत इनके साथ ये भी है कि इनके जो बल्लेबाजी है, जो आयरलैंड की बल्लेबाजी है, top order Balbirnie, Tector, Stirling कोई फॉर्म में नहीं है, तो ये दिक्कत है। बट फिर भी मैंने स्टर्लिंग को लिया हुआ है क्योंकि इनका एक्सपीरियंस देखते हुए बड़े बड़े लेवल पे क्रिकेट खेल चुके हैं। उसके बाद बैरिंगटन को लिया है, बैरिंगटन का फॉर्म डिसेंट है, इतना ख़राब नहीं कह सकते, उतना अच्छा भी नहीं कह सकते, बट देखो ये बॉलिंग करा सकते हैं कभी कभार, बट चांसेस तो कम लग रहे हैं बॉलिंग के। बट फिर भी एज अ प्लेयर मैंने इनको लिया हुआ है और इन, इनका इस टीम के अगेंस्ट जो है पच्चीस का एवरेज है हेड टू हेड में। उसके बाद मकलॉयड, ये भी दो थोड़ा सा ये अभी रिसेंट फॉर्म इनका उतना अच्छा नहीं है और टी ट्वेंटी में ये उतना ज़्यादा हिटिंग एबिलिटी के लिए नहीं जाने जाते हैं, हिटिंग के लिए नहीं जाने जाते हैं। जनरली ये जैसे रन बॉल क्रिकेट या फिर ज़्यादा प्रेशर ना हो उसके अकॉर्डिंग जाने जाते हैं। कभी कभार हिटिंग भी कर लेते हैं, but most of the time जो मैंने आपको इनका नेचर बताया, थोड़ा समय लेते हैं टिकने के लिए, उसके बाद पारी को बिल्ड करते हैं।
फॉर्म नहीं है, मैंने नहीं लिया हुआ है। बालबिरनी ये जो है रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, लेकिन छः मैच में से दो मैच में इनकी अच्छी पारी आई है फोर्टी प्लस की, बाकी चार मैच में फ्लॉप रहे हैं। थोड़ा सा फॉर्म दिक्कत है, अदरवाइज एक्सपीरियंस के मामले में और कंसिस्टेंसी के मामले में है एंड बालबिरनी और यहाँ से टेक्टर पॉल स्टर्लिंग और बैरिंगटन से ज़्यादा बेहतर है। बट अभी के लिए क्या है कि मैंने बैरिंगटन और पॉल स्टर्लिंग को लिया है क्योंकि टेक्टर और बालबिरनी कुछ खास फॉर्म में है नहीं। बट जो रिस्क लेना चाहे, सॉरी जो रिस्क लेना चाहे हैरी टेक्टर एंड बालबिरनी बालबिरनी के ऊपर रिस्क ले सकता है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। उसके बाद जॉर्ज डॉकरेल, अगर इनको बॉलिंग मिली, वैसे तो देखा जाए इस टीम के अगेंस्ट इन्होंने सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं हेड टू हेड में पूरे आयरलैंड के जो है टीम में, ठीक है, अगर बॉलिंग डालते हैं तो। उसके अलावा इनका जो बल्ले से फॉर्म है वो भी बेहतर है, लोअर ऑर्डर आते हैं लेकिन अच्छी हिटिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो जो लोग मतलब थोड़ा सा हट के टीम बनाते हैं वो इनको ट्राई कर सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पे बताया बालबिरनी, टेक्टर और डॉकरेल कब और क्यों और कैसे इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है, तो इसका ध्यान रखना। उसके बाद देखो यहाँ से माइकल लिस्क, भले लास्ट मैच में इन्होंने परफॉर्मेंस किया हुआ है, बट ये एक एवरेज ऑलराउंडर है और लास्ट मैच में भी इसीलिए परफॉर्मेंस आया था क्योंकि सामने वाली टीम में अच्छे खासे लेफ्ट हैंडर्स थे और वो वेस्ट इंडीज़ की टीम स्ट्रगल भी कर रही थी, मतलब वैसे भी वो स्पिन के सामने स्ट्रगल करती है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि उनकी टीम जो कोलैप्स कर गई थी क्योंकि सामने अच्छा स्कोर बन गया था और उनकी टीम के किसी बल्लेबाज ने अच्छी पारी नहीं खेली, तो प्रेशर भी था एक, तो वहाँ पे विकेट्स इनको अच्छे खासे मिले। बट अभी के लिए मैंने नहीं लिया हुआ, मैंने कर्टिस कैम्पर को लिया है क्योंकि ये विकेट इस टाइप से है कि थोड़ा फास्ट बॉलर को सपोर्ट करता है, तो इनको ओवर मिलने चाहिए लॉजिकली देखा जाए। प्लस बल्लेबाज अच्छे हैं, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है, थोड़ा सा फॉर्म इधर ऊपर नीचे रहा है लेकिन फिर भी बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे तो एक अच्छे पिक इवन कप्तानी मटीरियल। मैंने क्रिस ग्रिफ्स को लिया है, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि इस मैच में माइकल लिस्क के ओवर जो कटे वो क्रिस ग्रिफ्स को मिले, और क्रिस ग्रिफ्स माइकल लिस्क से नीचे आते हैं बल्लेबाजी करने, बट क्रिस ग्रिफ्स ज़्यादा बेहतर बल्लेबाज है, टेक्निकल बल्लेबाज है। लास्ट वर्ल्ड कप में भी इन्होंने अपने आप को प्रूव किया हुआ है, बट वही है कि कॉन्फिडेंस की थोड़ी कमी है, बट यहाँ पे अगर बॉलिंग और बैटिंग दोनों मिल गई तो बल्ले बल्ले हो जाएंगे, इसीलिए मैंने इनको रिस्क पे लिया हुआ है। अगर आपको सेफ जाना है तो आप माइकल लीस्क को ले सकते हो। सिमी सिंह, इनको टी ट्वेंटी में आयरलैंड की टीम उतना ज़्यादा प्रेफर नहीं करती है। लास्ट मैच में इनको ओवर मिल गए थे और इन्होंने दो विकेट भी लिया था, बट इस इस मैच में सामने वाली टीम में राइट हैंडर्स ज़्यादा हैं तो मुझे लगता है कि इनके ओवर कट सकते हैं, तो इसलिए मैंने नहीं लिया है। डिलानी को आप लोग ले सकते हो, डिलानी को रिसेंटली इन्होंने लगातार गेंदबाजी दी और इन्होंने विकेट्स भी निकाले हैं, तो सिमी सिंह से ज़्यादा बेहतर मैं कहूँगा डिलानी है, क्योंकि डिलानी सिमी सिंह से ऊपर भी बल्लेबाजी करने आते हैं, तो ये आपके लिए एक अच्छा पिक रहेगा। डिलानी अगर आप रिस्क लेना चाहो तो डिलानी के ऊपर ले सकते हो। मैंने सफियान शरीफ को लिया है जो कि विकेट टेकिंग बॉलर है, थोड़ा बहुत रन बना सकते हैं, फर्स्ट गेंदबाजी में डेथ में आने के हाई चांसेस हैं और मस्ट पिक रहेंगे फर्स्ट गेंदबाजी में। सेकंड गेंदबाजी में आप इनकी जगह पे डिलानी को ले सकते हो, ये चीज़ ध्यान रखना, और ये चीज़ मैं भी कर सकता हूँ। या फिर आपको सेफ जाना है तो आप माइकल लिस्क को ले लो क्योंकि उनकी बल्लेबाजी सफियान शरीफ से ऊपर आएगी, और बट मैंने उस नहीं लिया है, लास्ट मैच के बेस पे काफ़ी लोग लेंगे बट मैंने नहीं लिया है, मैं शायद इनकी जगह डिलानी को लेकर चले जाऊँ अगर इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी ना करे तो। उसके बाद देखो यहाँ से जो है मकमलन तो खेल नहीं रहे। यहाँ पे मैं माइकल जॉन्स के बारे में बात करना भूल गया। स्टैट्स अच्छा रहता अच्छा रखते हैं बट एक्सपीरियंस नहीं है उतना। आई थिंक पच्चीस छब्बीस का एवरेज रखते हैं बट इनका एक्सपीरियंस उतना नहीं है, तो इसलिए मैंने नहीं लिया है। अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो ग्रैंड लीग में रोटेशन के रूप में। बाकी Joshua Little must have pick, wicket taking bowler, चाहे कोई भी इनिंग हो, फर्स्ट इनिंग या सेकंड इनिंग। फर्स्ट इनिंग में तो वीसी के भी अच्छे ऑप्शन क्योंकि विकेट टेकिंग बॉलर है। मार्क अदेर थोड़ा रन्स भी बना सकते हैं और ये भी विकेट टेकिंग बॉलर है। फर्स्ट इनिंग में ये भी डेथ में आता है और wicket most of the time लेके जाते हैं। मार्क वॉट लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से सामने वाली टीम में लेफ्ट सॉरी राइट हैंडर्स अच्छे खासे हैं और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने अच्छा खासा राइट हैंडर बल्लेबाज स्ट्रगल करता है और ये तो विकेट टेकिंग गेंदबाज भी है, तो इनको मैंने लिया हुआ है। आप इनको इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करे तो आप इनको छोड़ने का रिस्क ले सकते हो, बट मैं कहूँगा लेके ही जाओ यार। ब्रेड will को ले सकते हो अगर आपको लेना है, क्योंकि ब्रेड will शायद डेथ में आ जाए। वैसे तो डेवी और सफ़ी शरीफ के ज़्यादा चांसेस रहते हैं, बट ब्रेड will भी डेथ में गेंदबाजी कराने के लिए जाने जाते हैं, तो डेथ में आ सकते हैं। तो फर्स्ट गेंदबाजी में आप मार्क वॉट की जगह मार्क वॉट की जगह पे ब्रेड will को लेने का रिस्क ले सकते हो, हो सकता है काम कर जाए, बट मैंने मैचअप के बेस पर वॉट को लिया हुआ है। डेवी विकेट टेकिंग बॉलर है और फर्स्ट इनिंग में तो डेथ में आते हैं। इवन सेकंड इनिंग में भी आप इनको कंसीडर कर सकते हो क्योंकि विकेट टेकिंग बॉलर है और फर्स्ट इनिंग में फिर रन्स भी बना सकते हैं बल्ले से, अगर इनकी टीम बल्लेबाजी करेगी तो। बैरी मैकर्थी उतने बल इतने विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज नहीं है, बट लास्ट मैच में दो ओवर डेथ में मिला और जब जब इनको डेथ में मिलेगा हो सकता है कि ये वहाँ पे देखो एक एवरेज गेंदबाज भी विकेट लेके चले जाता है क्योंकि सामने वाली टीम हिटिंग करती है और वहाँ पे विकेट निकालने के चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं। तो ऐसा अगर रहेगा तो विकेट लेके जा सकते हैं, बट जनरली इतना विकेट टेकिंग गेंदबाज है नहीं है। ओवर भी कभी भी कर सकते हैं अगर महंगे साबित होते हैं तो। और एक चीज़ थोड़ा सा एक एडवांटेज इनका कि ये बल्ले से रन बना के दे सकते हैं, बट मैंने नहीं लिया। नीचे जो प्लेयर्स है और कोई खेलेगा नहीं, हमजा ताहिर एक विकेट टेकिंग बॉलर है, अगर खेल गए तो। दोस्तों जो आपको अभी टीम दिख रही है कुछ इस प्रकार से, जहाँ पे कप्तानी कर्टिस कैंपर को दिया क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। मार्क अदेर फर्स्ट बॉलिंग में इनको ही मैं वाइस कप्तानी दूंगा, अदरवाइज आप डेथ बॉलर्स को दे सकते हो जिसकी टीम पहले बॉलिंग करे उसके डेथ बॉलर्स को। ये स्मॉल लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन है। ग्रैंड लीग में Paul Stirling, L Tucker, Balbirnie, Munsey और क्रिस ग्रीव्स, इन लोगों को आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर रोटेट करना। ट्रम्प पिक के तौर पे Matthew Cross, Harry Tector and उसके बाद बालबिर्नी, ब्रेडविल मैकर्थी जिसकी टीम पहले गेंदबाजी करे, डिलानी और डॉकरेल। डिलानी और डॉकरेल का ध्यान रखना यार, और यहाँ से बालबिर्नी, हैरी टेक्टर और क्रॉस, ये लोग आप जो रिस्क लेना चाहें इन लोगों को ट्राई कर सकते हो। मैंने आपको वीडियो में बताया इन लोगों का कब कौन किस सिचुएशन में क्यों बेहतर हो सकता है, वीडियो के अंदर डिस्कशन किया हुआ है। जो रिस्क टेकर है स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो, जो अदरवाइज आप ग्रैंड लीग में इनको रोटेट कर सकते हो। बाकी इस टीम में कुछ भी चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा। ये आयरलैंड हो गया, ये एसएल की टीम है, डेमो एसएल टीम प्रीव्यू है। कुछ भी चेंज होगा टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा, बिल्कुल फ्री में टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो से कुछ सीखा हो, कुछ भी समझ में आया हो तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करना, ये सब चीज़ें बहुत मोटिवेट करती है। थैंक यू सो मच दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।